Good morning SIDDHI HINDI online classes में आपका स्वागत है। आज मैं आपको सिखा रही हूँ कंपनी का आर्थिक चिट्ठा, उसका फॉर्मेट कैसे याद करना है वो। तो कल हमने अध अधूरा छोड़ा था, मैंने आपको कहा था आप इतना याद कर लीजिए, फिर से रिवीजन करते हैं। दो पार्ट होते हैं, एक इक्विटी और दायित्व और एक संपत्तियों का। इसमें कितने हिस्से होंगे? तीन, एक, दो, तीन। इसमें होंगे एक और दो हिस्से। यहाँ पर शेयर धारकों का भंडोल, बिन चालू दायित्व, चालू दायित्व, बिन चालू संपत्ति, चालू संपत्ति। यह वीडियो के साथ साथ ही अगर आप बनाओगे तो भी आपको अच्छा सीखने को मिलेगा। <clears throat> Video के साथ साथ पेंसिल और नोटबुक लेकर बैठिए और इस तरह से आप कोशिश करिए याद करने का, तो ये कॉलम याद हो जाएगी। ग्यारह मार्क का सवाल है, अभी ही तैयार कर लो ताकि परीक्षा के समय आपको इसको सिर्फ रिवीजन में दस मिनट ही देखना पड़े। इतना अच्छे से लिख लिख कर याद करोगे तो वो लंबे समय तक याद रहता है। मैं आपको बार बार बताती हूँ, दो पार्ट है, वैसे ये खड़ी कॉलम में रहता है, पर अभी ये सीखने के लिए हम अभी ऐसे दो पार्ट में कर रहे हैं। यहाँ पर पहला पार्ट है इक्विटी और दायित्व का, और आप बताओ यहाँ पर क्या होगा? यहाँ पर होगा संपत्तियाँ। ठीक है, इक्विटी दायित्व के कितने हिस्से? तीन, एक, दो और तीन हिस्से। संपत्तियों के कितने हिस्से हैं? दो। ठीक है, इसमें कित, इसके अंदर, इस, इस शीर्षक के अंदर कितने पार्ट्स हैं? दो, वन टू। इसमें कितने हैं? तीन, वन टू थ्री। इसमें कितने? चार, दो तीन और चार, वन टू थ्री फोर। इसमें कितने? चार, एक दो तीन चार। इसमें कितने? छः, एक दो तीन चार पाँच छः। ठीक है, कितने हिस्से हुए? तीन। कितने हैं? दो, दो तीन चार चार छः। इसका नाम तो शेयर धारकों का भंडोल, इसका बिन चालू दायित्व और ये चालू दायित्व। तो आपको एक ही याद रखना है, बिन चालू, सेम बिन चालू है तो ये चालू दायित्व, और सेम ये दोनों यहाँ पर है तो ज्यादा याद रखने की जरूरत ही नहीं है। बिन चालू, चालू तो ये भी वही है, ये भी बिन चालू और ये चालू, पर क्या ये बिन चालू दायित्व और चालू दायित्व, बिन चालू संपत्ति और चालू संपत्ति, कितना इजी है।
यहाँ तक कल हमने देखा था, मैंने वापस इसका रिवीजन करवाया। आप मेरे साथ इस तरह से आप लिखोगे तो आपको याद रह जाएगा। ग्यारह मार्क का सवाल है, इसमें से आपको एक मार्क भी छोड़ना नहीं है, पूरे के पूरे ग्यारह मार्क्स आने चाहिए परीक्षा में। ये आने वाला है, ये ये लेसन में से एक मार्क्स का भी कुछ भी कट नहीं हुआ, ये पूरा लेसन फाइनल हुआ है। तो पूरे लेसन में से ग्यारह मार्क का सवाल आएगा, परीक्षा में ग्यारह मार्क्स आपको लेने हैं, ये याद कर लो, बहुत ईजी है। इसमें तो ग्यारह मार्क्स आपको लूटने हैं, क्योंकि ये बहुत इजी है। कठिन होता तो हम ऐसा सोचते कि ये चैप्टर कठिन है, आपको समझ में नहीं आएगा, आधा छोड़ दे ऐसा। और कई कठिन ऐसे लेसन है, जैसे कि पार्ट वन का दूसरा लेसन, वो भी आर्थिक चिट्ठा है साझेदारी का। ये कंपनी का आर्थिक चिट्ठा है, वो साझेदारी का आर्थिक चिट्ठा है, उसमें ग्यारह मार्क्स का सवाल है, ये भी ग्यारह मार्क का सवाल है, वो मैंने नहीं करवाया वीडियो में, क्योंकि वो बहुत लंबा है। तो मैंने सोचा जब स्कूल शुरू होगी तब हम देखते हैं, थोड़ा राह देखते हैं, वरना हम वीडियो में करेंगे, लेकिन वो एक वीडियो में भी आप नहीं सीख पाओगे। जबकि ये सवाल इतना इजी है, ग्यारह मार्क्स में एक वीडियो में भी आप आराम से सीख लोगे। बस आपको ये फॉर्मेट एकदम जो मैं करवा रही उस पद्धति से आप कर लो, याद हो जाएगा। तीन बार लिखो, चार बार लिखो, क्योंकि आपको मालूम है ग्यारह मार्क्स आने वाला है सवाल, तो क्यों छोड़ दे। तीन बार, चार बार, पांच बार लिखने से अगर ग्यारह मार्क्स आ रहे हैं तो पांच बार लिखना ही चाहिए। कई बार होता है दस लेसन याद करने से ग्यारह मार्क्स मिल रहे हैं, जबकि एक लेसन में पांच बार सिर्फ लिखने से आपको ग्यारह मार्क्स मिल रहे हैं, तो आप क्यों छोड़ो। तो ये लेसन का ग्यारह मार्क्स का ये सवाल आपको जो मैं अभी सिखा रही हूँ उसी फॉर्मेट से याद करो तो याद हो जाएगा और परीक्षा में हंड्रेड परसेंट आएगा एप सेक्शन में। तो इसके ग्यारह मार्क्स बिल्कुल छूटने चाहिए नहीं, इतना याद हो गया। फिर से इक्विटी और दायित्व और संपत्ति, इसमें कितने हिस्से हैं? तीन, इसमें कितने हिस्से? दो, फिर दो, तीन, चार, चार और छः, इस तीन हिस्सों के नाम क्या है? शेयर धारकों का भंडोल, बिन चालू दायित्व, चालू दायित्व, बिन चालू संपत्ति, चालू संपत्ति। देखो नाम भी कैसे मैचिंग एकदम व्यवस्थित है, आप इतना ज्यादा कठिन भी नहीं है कि याद ना रख पाए, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है? शेयर धारकों का भंडोल, तो बस वही यहाँ पर है। ये है शेयर पूंजी और अनामत और आधिक्य, ठीक है, ये याद रखना है आपको। ये दो का नाम आपको पता चल गया, दो है, फिर उसका नाम आपको याद रखना है। फिर इसमें कितने हैं? तीन, तो एक, ये तीन बहुत इजी है, ये तीन याद रखोगे वो तीन नीचे आ रहे हैं सेम टू सेम, तो ये तीन खास याद होने चाहिए। अब ये सब किससे रिलेटेड है? दायित्व से। बिन चालू मतलब आपको मैंने पहले से पहले भी बताया था, दीर्घकालीन, लॉन्ग टर्म, तो ये दीर्घकालीन, देखो यहाँ पर जो लिखा उसी का नाम ये आया। बिन चालू का मतलब होता है दीर्घकालीन, तो वही आया दीर्घकालीन। दायित्व का मतलब क्या है? उधार ली रकम, देखो वही का वही यहाँ पर है। दीर्घ, बिन चालू मतलब दीर्घकालीन, दायित्व मतलब उधार ली रकम। फिर अन्य दीर्घकालीन दायित्व, अन्य दीर्घकालीन ज़िम्मेदारी, देखो। और तीसरा दीर्घकालीन प्रावधान, सॉरी मैंने शॉर्ट में दीर्घकालीन प्रावधान। देखो सेम यही है, जो ऊपर टाइटल है उसी का ये तीनों नाम है। टाइटल क्या है? बिन चालू, मैं आपको कई बार बता चुकी हूँ, बिन चालू का मतलब एक साल से अधिक लॉन्ग टर्म, दीर्घकालीन तो वही आया। देखो दीर्घकालीन दायित्व मतलब कर्ज, कर्ज कब होगा? जब आप उधार रकम लोगे तो दीर्घकालीन उधार ली रकम, अन्य दीर्घकालीन ज़िम्मेदारी और दीर्घकालीन प्रावधान। अब ये तीनों सेम नीचे आ रहे हैं, सेम टू सेम, ज्यादा याद रखना नहीं है, नहीं कोई नया यहाँ पर कोई भी आपको सब शब्द याद नहीं रखना है, वही का वही है। तो कितना इजी हो गया आपको, बस फर्क इतना है कि ये दीर्घकालीन है और हमारा चालू मतलब क्या है, अल्पकालीन। तो यहाँ पर सेम वही का वही, ये क्या लिखा हुआ है, दीर्घकालीन उधार ली रकम, तो यहाँ पर आप लिखोगे अल्पकालीन उधार ली रकम, उधार ली रकम। अब सेकंड एक छोड़ देंगे, तीसरा अन्य, तो यहाँ पर भी वही अन्य, ये कौन है, दीर्घकालीन, अपन क्या लिखेंगे, चालू, अन्य चालू ज़िम्मेदारी। देखो यहाँ क्या है, अन्य दीर्घकालीन ज़िम्मेदारी, अन्य चालू ज़िम्मेदारी। क्या है, दीर्घकालीन प्रावधान, आप क्या लिखोगे, अल्पकालीन प्रावधान, है वही का वही। देखो है सेम, ये तीनों सेम नीचे आ गए एक को छोड़कर। अब रह कौन गया, व्यापारी, लेनदार आपको याद हो तो लेनदार और देनी हुंडी, व्यापारी देना उसका मतलब होता है लेनदार और देनी हुंडी। देखो तो ये वाला कितना इजी है और आपको याद भी हो गया। दो तीन चार कितने हुए, पाँच और चार नौ, नौ चीज़ें आपको याद हो, इसमें से ये तीन सेम टू सेम यहाँ पर है और ये व्यापारी देना। तो ये आपको मैंने एक पक्ष बता दिया। देखो आप किताब में भी जो आपको पहले लग रहा था इतना बड़ा फॉर्मेट हम कैसे याद रख पाएंगे, तो अब आपको पूरा फॉर्मेट याद हो जाएगा। इसमें भी वही है, जो यहाँ पर है वही सेम नीचे आ रहे हैं। एकदम इजी पद्धति से मैं आपको याद करवा रही हूँ। वीडियो बार बार रिवीज रिवीज रिवी, रिपीट करना और देखना और ये फॉर्मेट याद कर लेना। पर किताब में देखने से आपको याद नहीं होगा, आप वीडियो देखोगे और जो फॉर्मेट मैं समझा रही हूँ वह ध्यान दोगे तो आपको याद हो जाएगा। फिर से कितने पार्ट है, दो, इक्विटी और दायित्व संपत्ति, इसमें कितने हिस्से हैं, तीन, इसमें कितने हिस्से, दो, फिर इस तीन के अंदर दो तीन चार, चार और छः, फिर ये शेयर पूंजी अनामत और आधिक्य, फिर ये क्या लिखा, बिन चालू दायित्व, तो उसी का मतलब है दीर्घकालीन उधार ली रकम, अन्य दीर्घकालीन ज़िम्मेदारी, दीर्घकालीन प्रावधान, ये तीनों सेम नीचे है पर वो दीर्घकालीन है और ये अल्पकालीन, अल्पकालीन उधार ली रकम, अल्पकालीन ज़िम्मेदारी और अल्पकालीन प्रावधान, एक चीज बीच में ऐड हो रही है व्यापारी देना। बस ये इतना फॉर्मेट। दूसरा फॉर्मेट मैं नेक्स्ट वीडियो में बता रही हूँ अभी।